हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम मेंस के एक्सपेक्टेड क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जिनके आने की बहुत ज़्यादा संभावना है, स्पेशली मोपला विद्रोह, क्योंकि मोपला विद्रोह जो 1920 में हुआ था और इसको 2021 में लगभग 100 वर्ष पूरे हो जाएंगे। तो इस टाइप के क्वेश्चन जिसको जो करंट से थोड़ा सा रिलेटेड हो वो क्वेश्चन ज़रूर पूछा जा सकता है। और हम पढ़ने वाले हैं bahabi और aligarh andolan की विशेषताएं, ब्रिटिश काल में kisan vidroh और प्रमुख nagrik vidroh। kisan vidroh, nagrik vidroh आपको बहुत अच्छे से कर लेना है, आपको पता होना चाहिए kisan vidroh कौन से हैं और nagrik vidroh कौन से हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो क्वेश्चन लिए गए हैं ये मेरे आधुनिक इतिहास के जो नोट्स हैं उसमें से लिए गए हैं। आप आधुनिक इतिहास के नोट्स हमारे पूरे पैकेज के साथ मिल जाएंगे, और अगर आप हमारा पूरा पैकेज नहीं लेना चाहते तो इस अलग से आधुनिक इतिहास के नोट्स लेना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएंगे। इसकी सॉफ्ट कॉपी की प्राइस तीन सौ रुपये है। तो सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं प्रमुख nagrik vidroh। <clears throat> nagrik vidroh वो है जो जनता द्वारा किए गए हैं। तो क्या हुआ था, जो हमारी ईस्ट इंडिया कंपनी है उसको जब लगभग सौ वर्ष पूरे हो गए थे तो उस ईस्ट इंडिया कंपनी का जो विरोध करने वाले थे उनमें विस्थापित शासक थे। विस्थापित शासक मतलब जिनको अपने साम्राज्य से हटा दिया हो, जिनको उत्तरदायित्व वाला उत्तरदायित्व द्वारा अपने राज्य में ले लिया हो, जो जमींदार थे, बड़े भूमति जमींदार थे, बड़े भूपति भूमिपति थे, उनके वो उनका जो चीज़ें छीन ली गई थी, जो एक समय में बहुत अच्छी खासी स्थिति रखते थे भारत में और उनकी स्थिति निम्न हो गई थी, तो उनके द्वारा जो विद्रोह हुए वो nagrik vidroh के रूप में कहे जाते हैं। तो अपन इनको कैसे लिखेंगे कि कंपनी शासन के सौ वर्षों के भीतर विस्थापित शासकों, जमींदारों, बड़े भू भूमिपतियों के नेतृत्व में अनेक विद्रोह हुए जो nagrik vidroh कहलाते हैं। कंपनी शासन के सौ वर्षों के भीतर विस्थापित शासकों, जमींदारों, बड़े भूपतियों के भूमिपतियों के नेतृत्व में जो विद्रोह हुए वो nagrik vidroh कहलाते हैं। इसका कारण क्या था? पुराने जमींदारों, किसानों, कारीगरों का आर्थिक शोषण। कोई भी nagrik vidroh आपके सामने अगर आता है तो आपको यही लिखना है कि क्या कारण था कि जमींदारों द्वारा शोषण, पुराने जमींदारों का आर्थिक शोषण, किसानों का आर्थिक शोषण, कारीगरों का आर्थिक शोषण। अब हम पढ़ते हैं सभी विद्रोह जो भी nagrik vidroh थे। पहला है सन्यासी विद्रोह। सन्यासी विद्रोह मेनली बंगाल में हुआ था, बंगाल के सन्यासियों के द्वारा हुआ था और ये जो सन्यासी थे वो शंकराचार्य के अनुयायी थे। सन्यासी विद्रोह मेनली किस कारण से हुआ था? तो क्या हुआ था कि बंगाल में अकाल पड़ गया था और अकाल के समय में भी अंग्रेजों ने जो किसान थे वहाँ के और जो वहाँ के लोग थे उनसे अपनी जो लगान वसूल करते थे। तो अकाल के समय अंग्रेजों द्वारा शोषण था सन्यासी विद्रोह का प्रमुख कारण था। वॉरेन हेस्टिंग्स ने इसका विद्रोह किया। सन्यासी विद्रोह का विरोध किसने किया? वॉरेन हेस्टिंग्स ने किया। तो सन्यासी विद्रोह क्या है? तो बंगाल में सन्यासियों का विद्रोह सन्यासी विद्रोह कहलाता है। ये जो सन्यासी थे ये शंकराचार्य के अनुयायी थे। सन्यासी विद्रोह का कारण क्या था? अकाल के समय अंग्रेजों द्वारा शोषण इसका प्रमुख कारण था। वॉरेन हेस्टिंग्स ने सन्यासी विद्रोह का विरोध किया। नेक्स्ट है अहोम। अहोम विद्रोह में याद रखिएगा, अहोम विद्रोह तत्कालिक असम में हुआ था। अहोम विद्रोह कहाँ हुआ था? तत्कालिक असम में हुआ था। यहाँ पे अहोम, ये अहोम है, ये एक अहोम एक जाति है, उन लोगों का राज्य था असम में। तो क्या हुआ था? सबसे पहले 1824 में ईस्ट इंडिया का वर्मा के साथ युद्ध हुआ था और 1828 में अंग्रेजों के अहोम विद्रोह अंग्रेजों के विरुद्ध हुआ था। तो अहोम विद्रोह मेनली 1828 में हुआ था। तो आ, क्या हुआ था 1824 में ईस्ट इंडिया कंपनी का जब बर्मा से विद्रोह हुआ था तो उन्होंने अकारण ही अहोम लोगों को उस युद्ध में झोंक दिया था। तो 1828 में अंग्रेजों के विरुद्ध अहोम लोगों ने विद्रोह किया। अंग्रेजों ने अहोम प्रदेश को अपने साम्राज्य में मिलाने का प्रयास किया। तो ये था अहोम विद्रोह। पहला nagrik vidroh था सन्यासी विद्रोह, दूसरा नागरिक विद्रोह है अहोम विद्रोह, तीसरा है खासी विद्रोह। खासी आपको जानते हैं मेघालय में एक पहाड़ी है खासी, और वहाँ पे खासी नाम की एक जनजाति रहती है। तो खासी विद्रोह जो था वो खासी जनजाति द्वारा हुआ था। 1830 से 1833 के बीच हुआ, उत्तर पूर्वी पहाड़ी पर हुआ। विद्रोह का प्रमुख कारण क्या था कि जो ब्रिटिश थे उन्होंने जो खासी पहाड़ियाँ थी उन पे जबरन सड़क बना रहे थे और उन जो खासी जनजाति लोग थी उनको जबरन सड़क निर्माण में लगा रहे थे। इसका नेतृत्व करता तीरथ सिंह था। तो खासी विद्रोह क्या था? 1830 से 33 के बीच हुआ, उत्तर पूर्वी पहाड़ी पर हुआ। विद्रोह का प्रमुख कारण क्या था? वहाँ की स्थानीय जनता को अंग्रेज सड़क निर्माण कार्य में ज़बरदस्ती लगा रहे थे, ये उनका प्रमुख कारण था और इसका नेतृत्व करता था तीरथ सिंह। तो खासी विद्रोह कब हुआ था? 1830 से 33 के बीच हुआ था। कहाँ पे? उत्तर पूर्वी पहाड़ी पर हुआ। कारण ब्रिटिशर्स द्वारा वहाँ की स्थानीय जनजातियों को जबरन सड़क निर्माण में लगाना, नेतृत्व था करता था तीरथ सिंह। तो पहला विद्रोह कौन सा हुआ आपका? सन्यासी विद्रोह हुआ, दूसरा अहोम विद्रोह हुआ, तीसरा खासी विद्रोह हुआ, चौथा है विजयनगर, विजयनगरम के राजा का विद्रोह। तो विजयनगर के शासक द्वारा सत्रह सौ चौरानवे में ये विद्रोह किया गया। कब किया गया? विजयनगर के शासक द्वारा सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी में जो विद्रोह किया गया वो विजयनगर के राजा का विद्रोह कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बुंदेला विद्रोह। बुंदेला विद्रोह 1842 में हुआ था। ये बुंदेला विद्रोह पहला ऐसा विद्रोह है जो एक समूह के रूप में हुआ या बोल सकते हैं एक जो संघ के रूप में हुआ। इसका अंग्रेजों ने हिंसक प्रतिकार किया, मतलब अंग्रेजों ने इसका बदला लिया, अंग्रेजों ने इसका प्रतिकार किया। गोंडवाना मालवा सहित ये पूरे मध्य प्रदेश में फैला था। गोंडवाना मालवा सहित ये कहाँ फैला फैला था? पूरे भारत में फैला था गोंडवाना मालवा सहित। तो अब आपको सबसे पहले सन्यासी, आपको पता करना है कौन कौन से nagrik vidroh आपने लिखे। तो सबसे पहले nagrik vidroh में आपने कौन सा लिखा, सन्यासी विद्रोह लिखा, सेकेंड लिखा आपने अहोम विद्रोह, थर्ड आपने लिखा है खासी विद्रोह, फोर्थ आपने लिखा है विजयनगर का विद्रोह और पांचवा आपने लिखा है बुंदेला का विद्रोह। तो ये पांचों विद्रोह आपको याद रखना है। ये जो nagrik vidroh थे, बुंदेला विद्रोह, गोंडवाना, मालवा सहित सब हुआ, फिर विजयनगर के राजा का विद्रोह सत्रह सौ चौरानवे में, फिर खासी विद्रोह, फिर अहोम विद्रोह, सन्यासी विद्रोह, और ये कारण क्या लिखना है और क्यों हुआ ये लिखना है। तो आपने ये nagrik vidroh पे टिप्पणी लिख ली। अब हम अगला अगला करने वाले हैं kisan vidroh, जो किसानों के कारण हुए। तो आपने जो वहाँ पे इंट्रो में लिखा है वो आप यहाँ भी लिख सकते हैं। अंग्रेजों द्वारा भारतीय कृषि व्यवस्था में व्यापक परिवर्तन किए गए, जिसके कारण क्या हुआ, कृषि जगत में हलचल पैदा हो गई थी और भारतीय कृषक निर्धनता की बेड़ियों में जकड़ गए थे। अंग्रेजों द्वारा भारतीय कृषि व्यवस्था में व्यापक परिवर्तन किए गए। क्या हुआ, अंग्रेजों द्वारा जो भारतीय कृषि व्यवस्था थी उसमें व्यापक परिवर्तन किए गए, जिसके कारण क्या हुआ, जो कृषि जगत थी उसमें क्या हुआ, हलचल पैदा हो गई और जिसके कारण जो भारतीय किसान था वो निर्धनता की बेड़ियों में जकड़ गया। उपनिवेशवाद के अधीन भारतीय कृषि की निर्धनता के कारण तथा विद्रोह के कारण, उपनिवेशवाद के अधीन जो भारतीय कृषि की निर्धनता है और के कारण और विद्रोह के कारण क्या हुए। उपनिवेशवाद मतलब जो अंग्रेज हमारे भारत को एक कॉलोनी बना के रह रहे थे, कॉलोनी बना के रहना उपनिवेशवाद कहलाता है। इसका कारण क्या था कि क्यों हुए था, क्यों ये विद्रोह हुआ था। तो क्या हुआ था, किसानों के कारण, इनके आने के कारण जो भारतीय हस्तशिल्प था वो पूरी तरह से विनाश हो गया था। जो भारत की हस्तशिल्प थे, लघु उद्योग थे, वो पूरी तरह विनाश हो गए थे। उपनिवेशवादी आर्थिक नीतियाँ इनको परेशान कर रही थी, भूमि पर बहुत ज़्यादा दबाव हो गया था। और उपनिवेशवादी प्रशासनिक, आपको ये दोनों लिखना है, उपनिवेशवादी आर्थिक नीतियाँ और उपनिवेशवादी प्रशासनिक नीति। नई भू राजस्व व्यवस्था भी किसानों को परेशान कर रही थी, भूमि पर अधिक दबाव। तो ये सब कारण थे जिसके कारण kisan vidroh हुए। किसान विद्रोहों का परिणाम क्या हुआ था, मतलब कौन-कौन से परिणाम हुए किसान विद्रोह में। एक रंगपुर विद्रोह हुआ, नील आंदोलन हुआ, पावना विद्रोह हुआ और दक्कन विद्रोह हुआ। किसान आंदोलन कौन-कौन से हैं, रंगपुर विद्रोह, नील आंदोलन, पावना आंदोलन और दक्कन विद्रोह। याद रखिएगा, दक्कन विद्रोह, पावना आंदोलन, नील आंदोलन और रंगपुर विद्रोह। किसान आंदोलन में किसान मुख्य शक्ति बनकर उभरे तथा अब उन्होंने अपनी मांगों के लिए सीधी लड़ाई करना आरंभ कर दिया था। किसान जो आंदोलन था उसमें किसान जो थे वो मुख्य शक्ति बनकर उभरे थे और उन्होंने अपनी मांगों के लिए सीधा लड़ना आरंभ कर दिया था। तो किसान आंदोलन के परिणाम क्या हुए थे, रंगपुर विद्रोह, नील आंदोलन, पावना विद्रोह और दक्कन विद्रोह।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि <clears throat> मुस्लिम समाज सुधार आंदोलन के संदर्भ में bahabi andolan और aligarh andolan की भूमिका और उपलब्धियां बताइए। bahabi और aligarh andolan की विशेषता बताइए। तो देखिए bahabi है और ये aligarh andolan, ये मुसलमान जो समाज था, जो मुसलमान पुनर्जागरण करता था, उनके द्वारा ये आंदोलन लाया गया था। तो स्वतंत्रता से पहले भारत में विभिन्न धर्मों और संप्रदाय की चेतना का विकास हुआ था। मुस्लिम समाज में इसके लिए bahabi, Ahmadiyya और अलीगढ़ जैसे सुधारवादी आंदोलन का महत्वपूर्ण योगदान है। फ्रेंड्स, एक और जानकारी आपको देना चाहती हूँ, अगर आप इस बार का प्रीलिम्स दे रहे हैं और आपको बहुत क्या है कि बहुत कम समय रह गया रह गया है और अभी आपके लिए वो समय है कि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बार बार लगाएं, स्मार्ट स्टडी करें, तो आप हमारी टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर सकते हैं। ये टेस्ट सीरीज़ ऐसे नहीं मिलेगी कि आपको हर दिन एक टेस्ट मिले, क्योंकि हंड्रेड टेस्ट मैंने बनाए हुए हैं और दस हज़ार क्वेश्चंस का ये कलेक्शन है। तो आप इसको एक साथ लेकर भी तैयारी कर सकते हैं। इसको आप घर पे भी मंगा सकते हैं, एक साथ हार्ड कॉपी घर पे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप इसकी सॉफ्ट कॉपी भी ले सकते हैं। इन क्वेश्चंस की बार बार प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि इसमें मैंने करंट, जिसमें आपको India world plus MP current, आयोग, पर्यावरण विज्ञान, ये जो भी हमारे सिलेबस प्रीलिम्स की जितनी भी यूनिट्स हैं सबको अलग अलग डिवाइडेशन करके बनाया गया है। केवल एफएलटी टेस्ट नहीं रखे गए हैं कि हाँ केवल हमने एफएलटी टेस्ट रखे गए, ऐसा नहीं है। इसमें एफएलटी भी है और साथ में एफएलटी भी है। आपको बीस से तीस एफएलटी है, इसके अलावा सत्तर टेस्ट यूनिट वाइज है, ताकि आपका हर सिलेबस पे कमांड हो। तो आप इसको ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। अगर आप हमारे प्रीलिम्स के नोट्स लेते हैं तो इसमें आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। जो हमारे प्रीलिम्स के नोट्स हैं उसमें पहले टॉपिक है और फिर लास्ट में उसके वस्तुनिष्ठ प्रश्न है और फिर वन लाइनर है। तो मुस्लिम समाज में bahabi, Ahmadiyya और अलीगढ़ जैसे सुधारवादी आंदोलन का महत्वपूर्ण योगदान था। bahabi andolan के प्रणेता थे शाह वली अल्लाह और aligarh andolan की शुरुआत सैयद अहमद खान ने की थी। bahabi andolan पुनर्जागरणवादी आंदोलन था। पुनर्जागरण आंदोलनवादी आंदोलन मतलब पुनर्जागरण करता था। इसमें मुसलमानों के रीति रिवाजों और अन्य धार्मिक प्रभावों की निंदा की। उसमें क्या किया, मुसलमानों के रीति रिवाजों और अन्य धार्मिक प्रभावों की निंदा की तथा हिंदुस्तान को दारुल हर्ब से दारुल इस्लाम में बदलने की अभी अपील की। क्या किया इसने, दारुल हर्ब से दारुल मुसलमान बन, दारुल इस्लाम बनाने की अपील की।